नमस्कार दोस्तों, मैं DrSushilasaini, gynaecologist and obstetrician, director Jaipur Doorbeen Hospital, एक बार फिर से आपके साथ हूँ। पिछले वीडियो में हमने बात किया था कि नॉर्मल यूट्रस कैसा होता है और उसके क्या संरचना है और उसमें क्या स्ट्रक्चर्स के साथ में क्या-क्या काम और क्या-क्या बीमारियाँ एसोसिएटेड है। उसी समय हमने एक बात की थी कि बच्चेदानी की बनावटी खराबियों के बारे में, जिन्हें कि हम मुलेरियन एबनॉर्मलिटीज़ के नाम से जानते हैं। और ये मुलेरियन एबनॉर्मलिटीज़ काफ़ी प्रकार की होती हैं और ये बचपन से पाई जाती हैं। जब बच्चा पेट में होता है तब जब उसकी बच्चेदानी डेवलप हो रही होती है तभी उसमें कई प्रकार की एबनॉर्मलिटीज़ या बनावटी तरीके से स्ट्रक्चरल एबनॉर्मलिटीज़ बन जाती हैं, जिसके कारण बच्चे को या बच्चे बच्चे को अपने को काफ़ी सफ़र करना पड़ सकता है। और ये कई बार हमें शुरुआत में पता नहीं होती और जब बच्चे का महीना नहीं आता या बच्चे के महीना आने के समय पर तेरह चौदह साल की उम्र के आसपास पेट में दर्द होने लगता है तो हमें उस चीज़ का पता चलता है कि बच्चे को ये प्रॉब्लम है। तो इस चीज़ के लिए आप जानें आज हमारे इस वीडियो के थ्रू कि क्या-क्या परेशानियां हो सकती है और हम उसमें क्या स्टेप्स ले सकते हैं, क्या उसके इलाज हो सकते हैं। तो अगर आपने देखा होगा कि this is the normal uterus, ये नॉर्मल यूट्रस है, इसमें एक ही बच्चेदानी होती है, दो ट्यूब्स होती हैं और दो ओवरी उसके साथ में जुड़ी होती है। और ये जो नॉर्मल यूट्रस है ये बच्चेदानी के मुंह के द्वारा बच्चेदानी के रास्ता जिसे वजाइना बोलते हैं, वजाइना के अंदर ओपन होता है। अब इसकी वैरायटीज़ अगर हम देखें कि बनावटी तौर पे क्या-क्या खराबियाँ हो सकती थी, सात आठ प्रकार की इसकी एबनॉर्मलिटीज़ हो सकती हैं। जब बच्चेदानी बनती है, यानी कि जब बच्चे अपने पेट में होती है और जब बच्ची बड़ी हो रही होती है ग्रोथ के डेवलपमेंट के टाइम पे, दो इस तरीके की नलियाँ होती है जिन्हें Mullerian ducts बोलते हैं। Mullerian ducts के दो मुलेरियन डक्ट के जुड़ने से और एक होने से, दो के एक होने के कारण एक बच्चेदानी बनती है। लेकिन कई बार ये दोनों बच्चेदानी जुड़ती नहीं है, अलग-अलग ही रह जाती है और दो बच्चेदानी बन जाती है। तो आपने सुना होगा किसी महिला से बात करते समय कि उसकी दो बच्चेदानी है, तो इस तरीके की पूरी दो बच्चेदानी बन सकती हैं, क्योंकि शुरुआत में दो ही होती हैं और दो जुड़ के एक बनती है और उनके जुड़ने की खराबियों के कारण ही, एबनॉर्मेलिटी वेरिएशंस के कारण ही कई तरह की बच्चेदानी बन जाती है। तो इसको तो हम बोलते हैं यूट्राइन डाइडेल्फिस। यूट्राइन डाइडेल्फिस का मीनिंग है कि दो बच्चेदानी, दो बच्चेदानी के मोर, लेकिन रास्ता एक ही होता है। दूसरा कि अगर ये दोनों बच्चेदानी जब जुड़ रही हैं तो या तो ये पूरी तरह से नहीं जुड़ी है, और ये जुड़ी हैं तो आधी जुड़ी है और आधी नहीं जुड़ी है, तो इस तरीके को बोलते हैं बाइकॉर्नुएट यूट्रस, यानी कि आधी जुड़ के आधी खुली है, इस तरीके की होगी। तो नीचे से बच्चेदानी का मुंह एक रहेगा, बच्चेदानी का रास्ता यानी वजाइना एक है, लेकिन ऊपर से बच्चेदानी दो होती हैं।
तीसरी वैरायटी है कि दोनों जुड़ तो पूरी गई हैं, लेकिन जो अंदर में पर्दा था, ये अंदर की जो लेयर है जो नॉर्मली एब्जॉर्ब हो जाती है, रिजॉल्व हो जाती है, घुल जाती है डिजॉल्व होने के बाद, लेकिन ये इसमें नहीं घुलती है और नहीं एब्जॉर्ब हो पाती है, तो इसको हम बोलते हैं बच्चेदानी के अंदर पर्दा होना, यानी कि सेप्टेट यूट्रस। और ये सेप्टेट यूट्रस कंप्लीट हो सकता है या इनकम्प्लीट हो सकता है, यानी कि बच्चेदानी में पूरी ऊपर से लेके नीचे तक हो सकता है और ये नीचे बच्चेदानी के रास्ते में भी एक्सटेंड कर सकता है, नीचे तक भी आ सकता है। तो नीचे बच्चेदानी के जो वजाइना है वो भी दो हो सकती है, यानी कि बीच में सेप्टम हो सकता है, पर्दा हो सकता है। अगर इस चीज़ को अगर दूरबीन डालकर हम लोग नीचे से देखते हैं तो ये नॉर्मल यूट्रस है जिसमें कैविटी एक नज़र आ रही है, लेकिन जब इसमें पर्दा होता है इस तरीके का तो दो कैविटी यानी कि दो तरह के दो बच्चेदानी नज़र आती हैं, दो कैविटीज़ होती हैं। तो बच्चा जब लगेगा तो इसमें या इसमें कहीं लग सकता है और जो आगे अपने को प्रॉब्लम दे सकता है। तो ये सेप्टेट यूट्रस है और ये अगर ये पर्दा पूरा तरह एब्जॉर्ब हो गया लेकिन थोड़ा सा पार्ट रह जाता है तो उसको अर्क्वेट यूट्रस बोलते हैं। ये कोई बहुत ज़्यादा तकलीफ नहीं देता है। एक वैरायटी है जिसमें बच्चेदानी पूरी बन गई है, जुड़ गई है, लेकिन अंदर की कैविटी है वो नहीं बनी है। जहाँ पे बच्चा लगता है, जहाँ से महीना आता है, ये कैविटी पूरी तरीके से नहीं जुड़ी है। इसको हम बोलते हैं एक तरीके का टी टी शेप यूट्रस, क्योंकि ये इसकी कैविटी और टी के टी के आकार की हो गई, जो अपना अंग्रेजी का लेटर होता है, अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर है, अल्फ़ाबेटिक नंबर है टी, उसके एक प्रकार से। और कई बार बच्चेदानी का साइज़ बहुत छोटा होता है तो उसको हम स्मॉल यूट्रस बोलते हैं। और कई बार एक तरफ की ट्यूब एबसेंट ही होती है, यानी कि एक तरफ की नली थी ही नहीं, सिर्फ एक तरफ की नली से एक बच्चेदानी बनती है, तो उसमें एक ही तरफ ट्यूब होती है, दूसरी तरफ ट्यूब होती नहीं है। और एक तरफ की ओवरी एबसेंट हो सकती है या प्रेजेंट हो सकती है, that doesn't related to this thing. तो इसको हम यूनिकॉर्नुएट यूट्रस बोलते हैं, यानी कि आधी बच्चेदानी ही बनी है, पूरी नहीं बनी है। तो इस तरीके से आप देखेंगे कि एक नॉर्मल यूट्रस की कितनी वैरायटी हो सकती है और कितनी तरीके की एबनॉर्मेलिटीज़ हो सकती है, और इनके सबके अपने अपने मैनिफेस्टेशन है, अपने अपने लक्षण हैं कि बच्चे में ये किस तरीके से प्रेजेंट होंगी। कई बार ये बच्चेदानी का मुंह जो बच्चेदानी के रास्ते में खुलता है वो नहीं खुलता और ये यहाँ से बंद होती है और अंदर की कैविटी काम कर रही होती है, यानी कि जब महीना आने की उम्र होती है तो आ, महीना तो नहीं आता है लेकिन बच्ची बहुत ज़्यादा दर्द की कंप्लेन करती है। ऐसी स्थिति में वो जो महीने का खून है वो बच्चेदानी के अंदर अंदर इकट्ठा होता जा रहा है, लेकिन वो नीचे से ओपनिंग नहीं होने के कारण पूरा महीने का ब्लड अंदर इकट्ठा होके और पूरा बाहर आके पेट के अंदर इकट्ठा हो जाता है, यानी कि यहाँ से इकट्ठा होके पूरी नलियों से बाहर निकल के यहाँ पेट के पिछले हिस्से में, यानी कि बच्चेदानी के पीछे आंतों के ऊपर, अंडेदानी के ऊपर यहाँ आके सारा ब्लड इकट्ठा हो जाता है और बच्ची को बहुत ज़्यादा सिवियर दर्द होता है। एक तरीके की इमरजेंसी होती है और हमें इमरजेंसी में पेशेंट को कई बार ऑपरेट करना पड़ता है, क्योंकि हमें इस रास्ते को वापस से पेटेंट करना पड़ता है, खोलना पड़ता है, ताकि ये बच जो महीने का खून है जो बाहर निकलना चाहिए वो अंदर ना निकले और बच्चेदानी के अंदर इकट्ठा भी नहीं हो। अब हम इनके पता कैसे करेंगे कि हमारी बच्चे में ये प्रॉब्लम है या नहीं है। अगर आपको लगता है कि तेरह साल की उम्र हो गई है और अभी तक महीना नहीं आ रहा तो एक बार डॉक्टर की सलाह ज़रूर लीजिए। तो सोनोग्राफी से और एमआरआई से, सोनोग्राफी पे हमें प्रीलिमिनरी तौर पे पता चल जाता है कि मोटे तौर पर क्या बीमारी है और उसका बारीकी से पता करने के लिए एमआरआई की ज़रूरत ज़रूर पड़ती है। और इसमें बीमारी के साथ में कई बार किडनी की एबनॉर्मेलिटीज़ यानी गुर्दे की एबनॉर्मेलिटीज़ भी साथ में एसोसिएटेड होती है। कई बार बच्चे में गुर्दा नहीं होता है, किडनी एबसेंट होती है, तो वो भी हमें सोनोग्राफी से पता चल पाता है और कंफर्मेशन हम एमआरआई से ज़रूर करवा सकते हैं। अब आपको पता लगता है कि बच्ची के अंदर किसी तरीके के इनमें से कोई प्रॉब्लम है, यानी कि सबसे जो इमरजेंसी है वो तो एक ये रास्ता बना नहीं है या रास्ता बंद है। कई बार ये नीचे का रास्ता नहीं बनता है और बच्चेदानी बिल्कुल ही नहीं बनी है, उसको एम आर के एच सिंड्रोम बोलते हैं। मुलेरियन एबनॉर्मेलिटीज़ का सबसे सीवियर रूप है कि मुलेरियन डक्ट बनी नहीं है और बच्चेदानी ना तो आधी ना पूरी ना छोटी ना मोटी कैसी ही भी नहीं बनी है, तो that is absent uterus absent vagina, तो बच्चेदानी का रास्ता भी नहीं बनता। ऐसी स्थिति में दूरबीन के द्वारा नीचे से रास्ता तो बना दिया जाता है, लेकिन बच्चेदानी नहीं होने के कारण गर्भ धारण करने में समस्या आती है, ना ही उस लड़की को कभी महीना आता है। ऐसी स्थिति में यूट्राइन ट्रांसप्लांट करवाया जा सकता है, जो आजकल इंडिया में अवेलेबल है और काफ़ी सक्सेसफुल है। तो आजकल इस तरीके की जिनकी बच्चेदानी बिल्कुल नहीं है उनके लिए भी एक होप है, एक आशा की किरण है यूट्राइन ट्रांसप्लांट, वो अच्छे से करवाया जा सकता है, उसमें बच्चे भी हो जाते हैं बाद में। दूसरा है कि अगर बच्चेदानी का मुंह नहीं खुला है और सिर्फ महीने का खून अंदर इकट्ठा हो रहा है तो नीचे से और ऊपर से दूरबीन डालकर इस रास्ते को खोल दिया जाता है और नली डाल दी जाती है ताकि महीने का खून के लिए रास्ता बन जाए और बच्ची को आराम आ जाए। तीसरा प्रॉब्लम हो सकता है कि बच्चेदानी इस तरीके से दो है या फिर जुड़ी नहीं है या इस तरीके की प्रॉब्लम्स है, तो ये जो दिक्कतें हैं ये आगे जाके गर्भ धारण करने में या प्रेगनेंसी के समय प्रॉब्लम करती हैं। कई बार इनमें बच्चा लग जाता है लेकिन जगह कम होने के कारण, आधी बच्चेदानी होने के कारण बच्चा जल्दी गिर जाता है या प्री टर्म पैदा होता है। प्री टर्म मीनिंग यानी कि छः महीने पे या सात महीने पे ही बच्चे के दर्द चालू हो गए, बच्चा जल्दी डिलीवर हो जाता है क्योंकि उसको स्पेस नहीं मिल पा रहा है अंदर ग्रो करने का। तो अगर ऐसी स्थिति होती है कि बच्चा जल्दी ख़राब हो रहा है या कम समय पर जल्दी समय पर पैदा हो रहा है तो बाद में इस बच्चेदानी को दोनों को जोड़ा जा सकता है इस तरीके से पेट में दूरबीन डालकर। लेप्रोस्कोपिक सर्जरी के द्वारा दो बच्चेदानी को एक किया जा सकता है और इस तरीके की नॉर्मल कैविटी हासिल की जा सकती है जिसमें नॉर्मल प्रेगनेंसी हो सकती है। और अगर अपन इस तरीके की पर्दे की बात करते हैं तो नीचे से ही दूरबीन डालकर यानी hysteroscopic सर्जरी के द्वारा इस पर्दे को सीजर से इस तरीके से कट कर दिया जाता है ताकि इसको कट जैसे ही करेंगे तो इस तरीके की पिक्चर आ जाएगी और नॉर्मल हो जाएगी कैविटी। और इस तरीके की अगर पिक्चर है जिसमें सेप्टम आधा है तो इसको भी सीजर डाल के कैंची से कट किया जा सकता है और ऊपर से बच्चेदानी को जोड़ा जा सकता है।
तो इस तरीके से अब तक आपने समझ लिया होगा कि अगर बनावटी खराबी भी है अगर आपकी बच्ची में या किसी में भी, तो हम उसका ट्रीटमेंट कर सकते हैं और दूरबीन द्वारा इसका इलाज बहुत अच्छी तरीके से संभव है और हम पिछले दस वर्षों से इस तरीके की बीमारियों का इलाज करते आ रहे हैं। तो अगर आपको इस तरीके की कोई भी समस्या है तो आप एक बार ज़रूर सलाह परामर्श अपने डॉक्टर से ज़रूर लीजिए। उचित जांच और उचित सलाह के साथ अच्छे से हर बीमारी का इलाज संभव है। आज साइंस ने इतनी प्रगति कर ली है कि यूट्राइन ट्रांसप्लांट भी इंडिया में हो रहे हैं, अच्छे हैं, सक्सेसफुल हो रहे हैं। और बाकी अगर बच्चेदानी नहीं बनी है, रास्ता नहीं बना है, तो उसको क्रिएट किया जा सकता है, वजाइना बनाई जा सकती है और बहुत अच्छे से काम करती है। अगर बच्चेदानी दो है तो उनको जोड़ा जा सकता है, नीचे पर्दा है तो उसको नीचे से hysteroscopy के द्वारा कट करके दो सेप्टम हटाया जा सकता है। तो बहुत अच्छे से बिना चीरे के, बिना दर्द के सर्जरीज हैं, बिना चीरे के इलाज अवेलेबल है। तो आप ज़रूर से एक बार ध्यान ज़रूर दें और बच्चे की एक बार सोनोग्राफी ज़रूर करवाएं। अगर आपके बच्चे कोई कंप्लेन करती है तो उसको हमेशा ध्यान में रखें कि बच्चे की कंप्लेन है तो it should be taken care. So मैं समझती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए लाभदायक रहा होगा और आप इस वीडियो को अपने रिश्तेदारों से, फ्रेंड से और अपने कलीग्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिए ताकि उनको भी अवेयरनेस आए। और अगर अभी तक आपने हमारे जयपुर दूरबीन के Youtube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कीजिए और bell icon को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आपके अगले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। धन्यवाद।